हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं HEMANT KUMAR और आप देख रहे हैं SMART STUDY EDUCATION. और आज हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ न्यूमेरिकल्स और कुछ कंसेप्ट के बारे में TIME SPEED और DISTANCE से रिगार्डिंग। क्योंकि मैं पार्ट 1 और पार्ट 2 में अपना कुछ basics concept regarding to the speed distance time से रिगार्डिंग मैं उससे और जो बेसिक्स है वो पूरा क्लियर कर चुका हूँ वहाँ पर, और कुछ उससे रिगार्डिंग जो न्यूमेरिकल्स हैं वो भी वहाँ पर क्लियर कर चुका हूँ। तो यहाँ पर कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे एक बेसिक्स टाइप के क्वेश्चंस के बारे में, जो कि हम इसको एक एज ए स्टैंडर्ड भी यूज कर सकते हैं। चलिए देखते हैं। पहले दिया हुआ a car travels from A to B at V1 kilometre per hour. क्योंकि V1 kilometre per hour में वो ट्रेवल किया हुआ है from A to B. Okay, travels back, वो बैक ट्रेवल करता है फ्रॉम B to A। अब B से A travel करता है at V2 kilometre per hour से। Then the average speed of the car. तो हम लोग मान लेते हैं हमको निकालना है एवरेज स्पीड निकालना है। तो हम लोगों ने क्या मान लिया कि ये पॉइंट ए दिया हुआ है, ये पॉइंट बी दिया हुआ है। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं, a car travels from A to B। अब ए से बी की ओर जो ट्रेवल करती है तो स्पीड है उसका V1 kilometre per hour. ठीक है, V1 kilometre per hour से वो इस डायरेक्शन में करता है ट्रेवल। अब क्या करता है, ट्रेवल्स बैक। अब वो जो बैक होता है फ्रॉम बी टू ए, अब वो बी टू ए आता है at speed of V2 kilometre per hour से। अब आता है V2 kilometre per hour से वो ट्रेवल बैक आता है। तो एवरेज स्पीड निकालनी है। ओके, तो हम यहाँ मान लेते हैं कि ए और बी की जो DISTANCE है वो x है। हम मान लेते हैं कि ए और बी की जो DISTANCE है वो क्या है, x हो। ठीक है, तो हमें निकालना एवरेज स्पीड। तो हम फॉर्मूला यूज करते हैं average speed. Average speed equal to क्या होगा, total distance upon total time. Okay, तो हमारा जो टोटल DISTANCE क्या होगा, हम टोटल DISTANCE होगा कि उसने पूरा अपना जर्नी में कितना DISTANCE ट्रेवल किया। तो ए से बी तक गया तो ट्रेवल कितना किया, एक्स, तो एक्स कर लिया। फिर क्या हुआ, बी से फिर ए आता है तो फिर उसने एक्स ट्रेवल करेगा, तो इस तरह से उसका ट्रेवलिंग हो गया 2x। Okay, तो टोटल टाइम, अब टाइम जाने में कितना टाइम लगा तो उसको हम लिख लेते हैं, ये x plus x हो गया अपॉन में टोटल टाइम को t1 plus t2 मान लेते हैं कि जो जाने में टाइम लगा वो t1 है और जो आने में टाइम लगा वो t2 है। तो यहाँ पर टाइम इक्वल टू क्या होता है, distance अपॉन स्पीड। ओके, तो हम t1 निकालेंगे, t1 equal to क्या होगा, तो t1 जाने में, तो जाने में क्या distance अपॉन स्पीड, तो DISTANCE कितना था x upon स्पीड, वो v1 kilometre per hour से गया, तो क्या हो जाएगा v1 हो जाएगा यहाँ पर x upon v1 plus, अब ये क्या होगा, फिर t2 निकालना, t2 में क्या होगा बैक वाला, तो बैक में DISTANCE तो सेम है, DISTANCE उसमें सेम तय की x हो गया अपॉन ये क्या हो जाएगा वेलोसिटी उसका दिया हुआ है v2। तो इस तरह से एवरेज स्पीड उसका ये हो गया। अब इसको हम क्या कर देंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे, ये क्या हो जाएगा 2x हो जाएगा अपॉन यहाँ पर हम x common ले लेंगे तो क्या हो जाएगा 1 upon v1 plus 1 upon v2 हो जाएगा, x से x cancel हो गया और इसका हम थोड़ा सा और इसको एलसीएम ले लेंगे तो क्या हो जाएगा 2v1 v2 upon v1 plus v2 हो जाएगा। तो जो हमारा एवरेज SPEED आ गया, तो जो हमारा एवरेज SPEED है, एवरेज speed equal to कितना आ गया हमारा 2 v1 into v2 upon v1 plus v2, ये दिया हुआ एवरेज SPEED. तो हमारा एवरेज SPEED आ गया 2 v1 v2 upon v1 plus v2 हो गया। तो ये क्वेश्चन हो गया। इस टेक्निक को हम और भी क्वेश्चंस में यूटिलाइज कर सकते हैं, लेकिन हमको ये क्या है, इसको एज ए स्टैंडर्ड हमको याद रखना है। कैसा कि जब भी वो ए से बी तक कोई भी यहाँ पर कार दिया हुआ है, कोई भी दे सकता है, कोई भी व्हीकल दे सकता है कि वो ए बी से बी जाता है और फिर बैक उसी स्थान पर आता है। तो और SPEED क्या है, SPEED डिफरेंट दी हुई हो, जैसे कि यहाँ पर दिया v1 kilometre per hour से वो क्या ए से बी तक गया और फिर v2 ए से बी से ए तक आया वो v2 kilometre per hour से, तो उसका एवरेज SPEED क्या होगा 2 v1 v2 1 v1 plus v2। तो हमको ये डायरेक्ट याद रखना है। एक्चुअली ये 2018 में एक क्वेश्चन इसी से रिगार्डिंग पूछा हुआ था, मुझे एग्जैक्ट वैल्यू उसका याद नहीं है कि उसमें यहाँ पर दिया हुआ था v1 की जगह उसमें दिया हुआ है, जैसे कि हम यहाँ मान लेते हैं कि 17 किलोमीटर पर आवर से वो क्या है ए से बी तक जाता है, फिर बी से ए तक v2 दिया हुआ है, उसका भी कुछ दिया हुआ था उसने 80, अब मुझे एग्जैक्ट वैल्यू याद नहीं है, लेकिन इस तरह से उसने कुछ वैल्यू दी हुई थी और 2 मार्क्स का क्वेश्चन था। गेट में एप्टीट्यूड क्वेश्चन में 2 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा हुआ था इससे रिगार्डिंग। तो हम क्या करते हैं, एवरेज SPEED से एवरेज SPEED के यहाँ पर फॉर्मूला लगा देंगे और क्या मल्टीप्लाई कर देंगे 2 इंटू क्या हुआ 75 इंटू 80 अपॉन यहाँ पर 75 हो जाएगा प्लस 80, इसका हम सॉल्व कर लेंगे और हमारा एवरेज SPEED निकल आएगा। तो इसी तरह से हम जब भी इस तरह का न्यूमेरिकल्स होगा तो हमको एज ए स्टैंडर्ड इसको याद रखना है, जिससे कि हम इस तरह के न्यूमेरिकल्स को इजीली कर पाएँ। तो हम देखते हैं इससे और भी रिगार्डिंग न्यूमेरिकल्स, किस तरह से न्यूमेरिकल्स और जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन पूछा हुआ था उसी से रिगार्डिंग ये थर्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। इसमें भी सेम है, थोड़ा सा आगे बढ़ा हुआ है। यहाँ पर पूछ रहा है a car travels from A to B, तो हम सेम क्या कर लेते हैं, बना लेते हैं। ये कोई ए पॉइंट है, ये कोई बी पॉइंट है, इसका बीच का जो DISTANCE है वो हम एक्स कंज्यूम कर लेते हैं, या फिर आप कुछ भी मान सकते हैं, डी मान सकते हैं, स्मॉल डी कैपिटल डी कुछ भी मान सकते हैं, मैंने एक्स मान लिया, ओके। तो कहते हैं a car travels from A to B at v1 kilometre per hour से। पहले क्या है, पहले दिया हुआ है कि वो ए से बी मूव करता है v1 kilometre per hour से मूव करता है, ओके। फिर क्या हो जाएगा, travels back from B to A। अब ट्रेवल बैक होता है बी टू ए एट क्या था v2 kilometre per hour से, तो क्या होगा ट्रेवल्स बैक होता है v2 kilometre per hour से।
और फिर क्या होगा, and again goes back from A to B, और ए टू बी फिर से वो बैक होता है और V2 kilometre per hour से, तो फिर यहाँ पर यहाँ जाता है वो क्या होता है V2 kilometre per hour से। The average speed of the car पूछा हुआ है, तो इस क्वेश्चन को हम प्रीवियस की तरह फिर से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने प्रीवियस में क्या पूछा दिया हुआ था, एवरेज स्पीड, सेम फंडा आपका जो प्रीवियस क्वेश्चन में लगाया वो यहाँ पर लगा दीजिए। एवरेज स्पीड इक्वल टू क्या होगा, total distance upon total time, total distance upon total time, okay. तो टोटल डिस्टेंस इक्वल टू क्या होगा, मैं यहाँ पर मान लेता हूँ जैसे कि D1 plus D2 plus D3, मतलब ये क्या होगा, D represent the distance, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा T1 plus T2 plus T3, okay. तो यहाँ पर हमने क्या है कि जो डिस्टेंस है वो क्या है, प्रत्येक डिस्टेंस इक्वल है, क्योंकि वो ए से बी चाहे या फिर बी से ए आए, डिस्टेंस तो सेम है। तो हमने क्या माना हुआ है, एक्स माना है, तो प्रत्येक के केस में x plus x plus x हो जाएगा, okay. Upon time, time equal to क्या होगा, जाने में टाइम कितना लगेगा, जाने में टाइम इक्वल टू क्या होता है, टाइम इक्वल टू हो गया D upon S, distance upon speed. तो जाने में डिस्टेंस कितना होगा x upon speed क्या थी v1, तो यहाँ पर v1 रख देंगे, प्लस फिर v2 a back हुआ तो वहां पर डिस्टेंस कितना था x upon speed v2 plus, फिर वो यहाँ से a से b फिर गया तो डिस्टेंस सेम है और स्पीड v2 है। तो हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये 3x हो जाएगा, अपॉन यहाँ पर x common ले लेंगे तो ये हो जाएगा 1 अपॉन v1 plus यहाँ पर क्या हो जाएगा 1 upon v2 plus 1 upon v2, तो यहाँ पर हो जाएगा 2 अपॉन v2, तो x से x cancel हो जाएगा, यहाँ पर 3 हो जाएगा, यहाँ पर हम लोग एलसीएम ले लेंगे v1 v2 का, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका v2 आ जाएगा प्लस का 2 v1 आ जाएगा इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा 3 v1 v2 upon v2 plus 2 v1, यहाँ पर आ जाएगा ये। तो हमारा यहाँ पर क्या हो गया, जो एवरेज स्पीड आ गया आपका, जो एवरेज स्पीड आया हमारा वो आ गया 3 v1 v2 upon v1 v2 plus v2 plus 2 v1। तो ये तो हमारे क्या है, हम लोग उसका नोटेशन से यूज किया v1 v2 से। अब क्वेश्चंस में v1 v2 की वैल्यू कोई वैल्यू पुट कर सकता है, v1 v2 की वैल्यू कोई पुट करके वो क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। कि v1 की वैल्यू दी हुई है, जैसे कि v1 दिया हुआ है, उसने दिया हुआ 80 किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है, और हमारा जो v2 है वो क्या होगा 100 किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है, और न्यूमेरिकल सेम पूछा हुआ। तो हम क्या डायरेक्ट ये फॉर्मूला याद यूज कर लेंगे, तो कितना आ जाएगा 3 v1, v1 की वैल्यू क्या है 80 यहाँ पर पुट कर देंगे, इंटू v2 का 100 अपॉन v2, v2 की वैल्यू क्या है 100 प्लस ये क्या होगा 2 v1, 2 v1 equal to क्या आ जाएगा 160, और इसको हम क्या है सॉल्व कर लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। इस तरह से आप और भी न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं, इसको एज ए स्टैंडर्ड आप याद कर सकते हैं और जो भी न्यूमेरिकल्स हो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, और आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.